गुड मार्निंग क्लास टुड़ेज टॉपिक चैप्टर नंबर वन नूट्रेशन इन प्लांट्स प्रीवेस क्लास में अपना मोड्स ऑफ नूट्रेशन सोच शुपा था जिसमें अपने डिफरेंट टाइप के मोड्स देखे थे ओटो ट्रॉफिक और हेट्रोट्रॉफिक यह को ज़े तरह उत्रिपधा के लिएति आपने से चैब्स ऐट्रॉफिक आपने मोड्स प्रिप्डवेस के लिए जो क्या था ऊप्रक्षि में अक्राइपशे नौट्रॉट इंकलूड़ेस इसमें तो ग्रे ψक्रॉपशन वी जनक्रेच्ट अब सैंवीट्शन वीट्र, बाकि एक ऐसा एक्सेप्शन बही था ब्ल्यू ग्रीन एल्गी साइनो बेक्टिरिया जो क्या था अप्वास रूब अपना खुद का खाना खुद बना रहा था आज देखते हैं फोटो सिंथेसिस जिस प्रोसेस का यूज करके ग्रीन प्लांट्स करते हैं फूड प्रिपेर करते हैं जिसमें ऑक्सिजन वह रिलीज करते हैं कार्बन डैक्साइड गैस वाटर और मिनरल्स का यूज करके सनलाइट एनरजी को फूड एनरजी में कनवर्ट कर देता है तो लाइट की प्रजेंज में कोई चीज बनाना उसी को कहते है फोटो सिंथेसिस अबला फूड बनाते हैं ग्रीन प्लांट्स तस फोटो सिंथेसिस मींस बिल्डिंग बाई अप बाई लाइट तो लाइट की प्रजेंज में कोई चीज बनाना फोटो सिंथेसिस अधा लीज ओ प्लांट्स और ग्रीन ग्रीन कलर होता है है यह जो ख्लोरोफिल पिग्मेंट जाता है इसकी वज़े से क्या होता है प्लांट्स का कलर ग्रीन रहता है ग्रीन प्लांट्स फोटो सिंथेसिस करने में कैपेबल होता है वह कार्बन डाइकसाड एप्जॉर करते हैं पॉल्यूटेट गेस अट्मोस्फर से वाटर और मि सेद मार्ण है इससे पता चल singles कि घ्रीन अट्मस है को क्रीन भी करूर है साज़ अपने पूर भी अवेलेबल करा रहेए अ है है एक टेकंटेण nti green कलर ந बोडी काल कुल्ड टो क्लोरोफिल तो वैजे ऋब लीप का जैसे लिफ का खालर कैसा रहता है ग्रीन रहता है दा ख्लोरोफिल यूजिस दा स्वालर संलाइट एनरजी टू प्रिपेर फूर्ड फ्रॉम कारबन डाइकसाइड एड वोटर जो सॉलर एनरजी सनलाइट एनरजी को यूज किया जाता है वोटर मिंडरल्स के साथ और कारब उसकी रियक्शन है दा प्रोसेश बाइविच ग्रीन प्लांट्स मेंग देर ओवन फूर्ड गुल्कोज फ्रॉम कारबन डाइकसाइड एन पॉर्टर पाइजिंग सॉलर एनरजी इन प्रजेंस ऑप्लोरोफिल इस कॉल्ट फोटो सिंथेसिस तो यह फोटो सिंथेसिस की ड करते हैं और प्रिप्रेडिविच करते हैं और रिलीज की जाती है तो यह कार्बन डैकसाइड है 6C2 6C2 sunlight की परजेंस में क्लोरोफिल कंपल्सरी है यह किसको गुल्कोज में C6H12O6 में कवर्ट कर देता हैं और 6C2 ऑक्सिजन पार्टिकल्स रिलीज करते हैं तो इंपोर्ट प्रिपेड बाए दा ग्रीन लीज ओफ ए प्लांट इन दा फ्रों में सिंपल कर्भोईडरेट कॉल्ट बुल्कोज और यह जो कार्भोईडरेट 6C2 06 दिवर्ट के वह में रिलीज हो रहा है तो इस सिंपल टाइप का रिलीज होती है एनरजी अपने को मिलती है ठाइलन टिशू से लेकर डाउनवर्ड टक रूटस तक उस फूड को ड्रांस्पोर्ट किया जाता है और प्लांट्स के डिफ्रेंट पार्टस को एनरजी प्रोवाइट कराई जाती है तो इसको सेंट कर दिया जाता है सुकूज के विए बाकि स्टार्ज के वे में श्टोर कर लिया जाता है लीफ अगेरा में और अलग लग पार्ट्स में जिसको आपन यूज कर लेता है अजर फूड अब रिक्पायरमेंट और फोटो सिंथेसिस क्या-क्या चीज रिक्वाइड होती है यह सब चीजों के बारे में अपन डेटेल से नेक्स्ट वीडियो क्लास में इस्टडी करेंगे और बागी कुछ एंड सिक्यूज क्योशन आपको सेंड की जा रहे हैं इनको साइन्स रिकोर्ड में आपको नॉट कर लेना है थैंक यू एवे नाइश टेट